Hello to all. In this lecture, we are trying to understand the basic concept of the any programming language, that is the algorithm, right? So, uh, first of all, सबसे पहले हम आपके पास ये देखते हैं कि भाई algorithm होता क्या आपके पास, ठीक है। तो अ, देखो कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ठीक है, अगर मैं कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की मैं बात करूँ तो let suppose कोई भी आपके पास प्रॉब्लम भी है तो डायरेक्ट आपको कोड पे नहीं जाना है, ठीक है। कोई भी अगर आप प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो तो डायरेक्टली आपके पास कोड पे नहीं जाना है। Firstly we are try to find the step by step solution, ठीक है, यानी some of the mathematical solution, यानी कोई प्रॉब्लम भी आपके पास गिवन है उसका हमें एक मैथमेटिकल सोल्यूशन आपके पास फाइंड आउट करना है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं आपके पास step by step solution, step by step solution, ठीक है। देखो डायरेक्टली कोड पे हम आपके पास नहीं जा सकते हैं, चाहे कोई भी प्रॉब्लम स्टेटमेंट आपके पास गिवन है। तो फर्स्ट क्या होगा, प्रॉब्लम आपके पास गिवन है, ठीक है, सम आपके पास प्रॉब्लम, ठीक है, और आपके पास algorithm जो होता है वो स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन को ही हम आपके पास बोलते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है, प्रॉब्लम गिवन होगा, इस प्रॉब्लम का हम आपके पास क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन हम आपके पास देखेंगे। कोई भी आपके पास कोडिंग का प्रॉब्लम हो तो इसी को हम आपके पास कहते हैं algorithm. इसका मैं आपके पास एक और डेफिनेशन में बताऊंगा। और ये जो आपके पास स्टेप बाय स्टेप आपका सॉल्यूशन है, इसको हमें कोड में कन्वर्ट कर लेना है। ये आपका कोड में भी आपके पास क्या हो सकता है, सी लैंग्वेज का, may be C plus plus का, मे बी पाइथन का। यानी कहने का मतलब ये है कि हमारा जो फोकस होना चाहिए वो स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन पे होना चाहिए, ना कि कोड पे आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो <clears throat> मेजोरिटी ऑफ the student को हमने यही देखा है कि डायरेक्टली कोड पे जाएंगे, नहीं, this is the wrong solution, ठीक है। First we are try to find the problem statement, problem statement को हमें समझना है, उसके बाद इसका हमें स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन आपके पास फाइंड आउट करना है, जिसको हमने आपके पास कह दिया algorithm. उसके बाद आपको इसको कोड पे जाना है, ठीक है। और ऑब्वियस बात है, एक फ्लो चार्ट भी आपके पास होता है, ठीक है। तो अगेन सबसे पहले हम आपके पास इस वाले आपके पास लेक्चर्स में algorithm पे फोकस करेंगे, ठीक है। जैसे मान लो कोई भी आपके पास एक प्रोजेक्ट भी होगा तो उसका क्या सबसे पहले होगा, स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन। तो अकॉर्डिंग टू आपके पास मैंने जो आपके पास डेफिनेशन दिया है, algorithm आपके पास क्या होता है, it is a sequence of finite steps to solve any particular problem, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हम आपके पास क्या करते हैं, एक एग्जांपल्स लेते हैं आपके पास। Let's say take simple example, addition of a two number, भाई अगर आपके पास addition of a two number की मैं बात करूँ तो सबसे पहले फर्स्ट आपके पास क्या होना चाहिए, स्टेप नंबर वन में आप क्या करोगे, addition of a two number में स्टेप नंबर वन में वो नंबर चाहिए ए और बी, ठीक है। भाई मुझे addition of a two number का algorithm find out करना है, यानी step by step solution find out करना है। तो first we have to find out the value A, A and B, या तो गिवन होगा आपके पास या कैसे भी वैल्यू आपको चाहिए। सेकेंड के आपके पास स्टेप क्या लिखोगे, अब आप उसको सम करोगे, A sum is equal to A plus B, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास क्या है, एस थ्री, इसको आप जैसे हमने कह दिया आपके पास डिस्प्ले या प्रिंट, डिस्प्ले एस या फिर आपके पास इसी को कह सकते हो प्रिंट, ठीक है। यानी अगर मैं sum of a two number की मैं बात करूँ तो algorithm क्या हो जाएगा, है ना, टू नंबर ए और बी, ठीक है, उसके बाद ऐड करोगे फिर डिस्प्ले करोगे। अब ये जो मैंने आपके पास डेफिनेशन बताया है, ठीक है, what is the algorithm, yes ये आपके पास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो algorithm क्या आपके पास, it is a sequence, ठीक है। क्या आपके पास ये सीक्वेंस है, yes, one two three, step number one, step number two, step number three. ये सीक्वेंस को आप चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है, यानी वन टू थ्री। अभी मैं इसमें बताऊंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए आपके पास, अ, अदर्स कंपनी में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है आपके पास algorithm is a sequence of a sequence, क्या आपके पास है वन टू थ्री। फाइनाइट का मतलब क्या है, ऑलवेज algorithm में नंबर ऑफ स्टेप्स क्या होना चाहिए, फाइनाइट होना चाहिए, काउंटेबल होना चाहिए। देखो प्रोग्राम can be infinite, जब आप कोड करते हो तो वहाँ पे इनफाइनाइट होगा, बट algorithm क्या होगा, ऑलवेज फाइनाइट होगा to solve any particular problem, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं आपसे ये पूछूं, ठीक है, कि ये जो addition of a two number में how many wrong sequence, ठीक है भाई, आपके पास addition of a two number में सेम प्रॉब्लम स्टेटमेंट आपके पास गिवन है, है ना, step number one, step number two, step number three. तो इसमें जो वैलिड सीक्वेंस है वो वैलिड यानी सही सीक्वेंस क्या हो गया, एक ही होगा, वन टू थ्री। और मैं आपसे ये पूछूं कि how many invalid sequence, how many आपके पास रॉन्ग सीक्वेंस, तो आप क्या कहोगे, सिंपल सी बात पॉइंट्स है, क्या होगा, one two three, one, one three two, two one three, two three one, three one two, three two one, यही टोटल सिक्स आपके पास सीक्वेंस बनेगा। भाई मैथमेटिकली देखना चाहते हो तो थ्री है तो टोटल क्या हो जाएगा, थ्री फैक्टोरियल, यानी three into two into one that is six, ठीक है। तो हम अगर आपके पास मैनुअली मैंने आप यही तीन सीक्वेंस बना सकते हो ना, one two three, one three two, two one three, two three one, three one two, three two one. तो इसमें जो वैलिड आपके पास सीक्वेंस होगा, valid sequence will be one, invalid sequence आपके पास क्या हो जाएगा, फाइव।
ठीक है, तो this is the important addition of a two number में अगर आपके पास एक कोई हम सीक्वेंस लेते हैं जैसे वन थ्री टू, ये इनवैलिड इसलिए, क्या यस फर्स्ट आपके पास सीक्वेंस यस वैलिड, क्या आप ए और बी नंबर के बाद डायरेक्टली सम प्रिंट कर सकते हो, आपके पास डिस्प्ले कर सकते हो विदाउट द स्टेप टू, ठीक है, तो यस नहीं कर सकते हम आपके पास। ठीक है, तो we hope algorithm ये क्लियर होगा आपके पास। नेक्स्ट ये है कि कोई भी प्रॉब्लम आपके पास है, ठीक है, तो प्रॉब्लम को डायरेक्टली आपके पास क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप आपका सॉल्यूशन सर्च करना है। देखो आपके पास algorithm क्या है, it is use to convert our problem to a step by step statement. ठीक है, this statement can be converted into computer programmings. ठीक है, ठीक है, और यहाँ पे आपके पास वही चीज आप उसको एग्जीक्यूट करते हो। ठीक है, this program is executed by the computer या आपके पास सोल्यूशन फॉर this solution. ठीक है, तो we hope आपके, हमने आपके पास सिंपल वर्ड्स में लिखा होगा, we hope ये क्लियर होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो हमने आपके पास आपके लिए क्या बनाया आपके पास कि भाई कोई भी प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, ठीक है, तो क्या होगा, प्रॉब्लम गिवन होगा। ठीक है, प्रॉब्लम का हम आपके पास क्या करेंगे, स्टेप बाय स्टेप सोल्यूशन हम आपके पास सर्च करेंगे। तो this is called as an आपके पास क्या है, algorithm, और उसको हम प्रोग्राम बनाएंगे। ऑब्वियस बात है प्रोग्राम में क्या होगा, सम इनपुट सम आउटपुट आपके पास। ठीक है, तो we hope ये डायग्राम्स भी आपका क्लियर हो गया। नेक्स्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, what is the characteristic of the algorithm. ठीक है, कि क्या कैरेक्टरिस्टिक आपके पास है algorithm का। ठीक है, तो सबसे फर्स्ट आपके पास जैसे आप addition of a two number ले लो, ठीक है, या फिर कोई भी आपके पास एग्जांपल्स ले सकते हो। ठीक है, तो फर्स्ट जो इंपॉर्टेंट आपके पास कैरेक्टरिस्टिक है कोई भी आपके पास algorithm में, ठीक है, यानी इनपुट। इनपुट जैसे मान लो हमने आई से डिनोट किया तो इनपुट क्या हो सकता है, जीरो और मोर। मे बी आपके पास ये जीरो और मोर का मतलब क्या है, जैसे मान लो अगर आपने हेलो का, मैं ये पूछूं अगर आप हेलो का आपके पास algorithm लिखो तो मुझे ये बताओ हेलो को प्रिंट करने में भाई आपके पास आपने this is the input, this is the output. ठीक है, अगर मैं addition of a two number की मैं बात करूं तो वहां पे आपके पास इनपुट क्या है, वो दो नंबर, ठीक है, आउटपुट क्या है, वो सम। ठीक है, बट मैं अगर मैं हेलो की मैं बात करूं तो यहाँ पे आप बताओ मुझे इनपुट कितना होगा। ठीक है भाई, हेलो को आपके पास प्रिंट करने के लिए क्या कोई इनपुट की ज़रूरत पड़ रही है? नो, नहीं आपके पास हो रही है। डायरेक्टली आपके पास प्रिंटफ में मैसेज देते हो, ऑटोमेटिकली आपके पास आउटपुट आता है। ठीक है, तो ऑलवेज ध्यान रखना है ना, this is the very very important. आपके पास कई बार ऑब्जेक्टिव में पूछे गए आपके पास प्लेसमेंट में कि कोई भी algorithm में मिनिमम आपके पास इनपुट जीरो और मोर। तो इसी चीज़ को मैथमेटिकली ऐसे लिखा जाता है, I is greater than equal to zero.
ठीक है, तो आपसे ये स्टेटमेंट ना पूछ के ये पूछा जाएगा, इसका मीनिंग सेम होगा कि किसी भी प्रॉब्लम स्टेटमेंट में आपके पास जो इनपुट होगा वो क्या होगा, जीरो और मोर। बट देखो अगर आउटपुट की मैं बात करूँ तो आउटपुट एटलीस्ट एक ज़रूर आपके पास आउटपुट होना चाहिए। आप कोई भी प्रोग्राम बनाओ, जैसे आपके पास addition of a two number एक आउटपुट है, हेलो को प्रिंट करो अगेन आपके पास वन आउटपुट है। ठीक है, नेक्स्ट आपके पास we hope थोड़ा सा इसको आप एनालिसिस करना है कि इस प्रॉब्लम में, क्योंकि देखो कोई भी आप प्रॉब्लम स्टेटमेंट करते हो तो मस्ट भी इनपुट क्लियर होना चाहिए, what is the input, what is the output. ठीक है, यानी आपके पास every algorithm has a zero और मोर इनपुट। ठीक है, आउटपुट की मैं बात करूँ तो must at least one output. ठीक है, नेक्स्ट will be आपके पास क्या है, डेफिनेटनेस। ठीक है, इसका मतलब आपके पास क्या होता है, देखो डेफिनेटनेस का मतलब ये है, ठीक है, कि जैसे इसको हम आपके पास ऐसे भी कहते हैं कि कोई भी प्रॉब्लम स्टेटमेंट अगर गिवन है, ठीक है, कोई भी हम आपके पास एल्गोरिदम डिजाइन कर रहे हैं तो उसका मीनिंग should be clear होना चाहिए। ठीक है, कोई भी उसमें आपके पास क्या होना चाहिए, एम्बिग्यूटी आपके पास नहीं होना चाहिए। तो थर्ड स्टेटमेंट को ये भी आपके, आपके पास कह सकते हो नो एम्बिग्यूटी। ठीक है, तो डेफिनेटनेस का मतलब ये होता है आपके पास, ठीक है, एवरी स्टेटमेंट मस्ट भी क्या होना चाहिए, क्लियर इंटरप्रिटेशन। ठीक है, यानी अगर मैं addition of an two number की मैं बात करूं तो आपके पास क्या है, फर्स्ट स्टेप में ए और बी मस्ट भी आपके पास क्लियर होना चाहिए कि दो इनपुट है। फिर आपके पास सेकेंड स्टेप में क्या है, sum A plus B, A plus B. ठीक है, नेक्स्ट आपके पास क्या है, थर्ड will be आपके पास क्या है, इसको आप प्रिंट करते हो, प्रिंट ऑफ एस या डिस्प्ले ऑफ एस। ठीक है, और लास्ट आपके पास है ना, देखो डेफिनेटनेस का मतलब क्या है कि every statement must be a clear meaning. Finiteness के मतलब क्या है, नंबर स्टेप्स ऑलवेज एल्गोरिदम में काउंट कर सकते हो। ठीक है, और इफेक्टिवनेस का मतलब ये होता है कि फर्स्ट का स्टेप दूसरे में माइग्रेट होगा, सेकेंड स्टेप का आपके पास थर्ड में माइग्रेट होगा। ठीक है, तो आप इसको जैसे आपके पास एल्गोरिदम का रियल लाइफ एग्जांपल्स भी ले सकते हो। जैसे मान लो कोई भी आपको रेसिपी बनाना है तो जो स्टेप्स होते हैं, ठीक है, जो आप आपके पास स्टेप्स होगा वो बिल्कुल आपके पास क्या होगा, हमें क्लियर पता होना चाहिए। ठीक है कि स्टेप वन में क्या करना है, टू पे क्या करना है। तो आप जैसे ये देखो addition of a two number का, जैसे आपके पास स्टार्ट और आपके पास एंड या स्टॉप। ठीक है, फिर क्या है, दो इनपुट होगा, ऑब्वियस बात है, ए और B, C is equal to A plus B और आउटपुट सी। तो ये आपके पास एल्गोरिथम लिखने का थोड़ा सा मेथड होता है कि स्टार्ट और एंड लिखोगे या स्टॉप लिखोगे, बीच में फर्स्ट इनपुट, फिर आपके पास मेथड, लास्ट में आउटपुट। ठीक है, तो ये जो आपके पास प्रॉब्लम स्टेटमेंट है ये किसी भी लैंग्वेज पे कर सकते हो। जैसे मान लो आपके पास मैं अगर कोई कंपाइलर की मैं बात करूं तो जैसे मैं सी कंपाइलर या पाइथन की मैं बात करूं आपके पास, ठीक है, तो जैसे आपके पास ये देखो, अगर मैं सी कंपाइलर की मैं बात करूं तो आपको addition of a two number करना है। ठीक है, तो क्या करोगे आपके पास यहाँ पे है ना, ये देखो आपके पास जैसे इंट, ठीक है, int a is equal to ten, ठीक है, comma b is equal to twenty.
ठीक है, इसको आपको प्रिंट करना है, ठीक है, तो लिख दो आपके पास प्रिंट एफ और यहाँ पे आपके पास परसेंटेज, ठीक है, परसेंटेज डी कॉमा एस, ठीक है, और इसको क्या कर दो आपके पास यहाँ पे ए प्लस बी कर दो, ठीक है। देखो जो स्टेप आपने किया है, ठीक है, उसको कोड में कन्वर्ट कर देना है। हमने आपके पास इसको डिक्लेयर किया, ठीक है, तो फर्स्ट स्टेप क्या आपके पास इनपुट ए और बी, सेकेंड स्टेप आपके पास क्या था उसमें ऐड किया, थर्ड स्टेप क्या था हमने डिस्प्ले किया। अब देखो इसको एग्जीक्यूट करोगे, ठीक है, तो आंसर आपके पास I think yes हमने ये ब्रैकेट दे दिया यहाँ पे दो दो, ठीक है, तो जैसे आप इसको एग्जीक्यूट करोगे तो आंसर will be देखो थर्टी आ रहा है, ठीक है। मे बी आप इसको पाइथन पे कर सकते हो, ठीक है, आपके पास जैसे addition of a two number आपके पास, यानी लैंग्वेज जो आपको एल्गोरिदम बनाना है वो आपको ऐसे समझना है आपके पास कि टोटली लैंग्वेज इंडिपेंडेंट है। तो जैसे पाइथन पे करोगे आपके पास तो उसका सिंटेक्स चेंज होगा, ए इक्वल टू टेन लिख दो, बी इक्वल टू आपके पास ट्वेंटी लिख दो, ठीक है, और प्रिंट है ना आपके पास सम आपके पास कर दो S equal to A plus B, because Pythons में डेटा टाइप्स देने की कोई भी ज़रूरत नहीं होता है आपके पास, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास एस लिख दो, ठीक है, ऑटोमेटिकली देखोगे आपके पास थर्टी आ गया, ठीक है। अगर मैं इसको जूम करूँ तो आप इसको देख सकते हो, यस, ठीक है, दो नंबर हमने इनपुट किया, सम किया, प्रिंट किया। तो ये देखो आपके पास कंक्लूजन में ये बता रहा हूँ, जो हम आपको पास एल्गोरिदम बता रहे हैं ना, वो बिल्कुल आपके पास पहले आपको डायरेक्ट कोड पे नहीं आना है, ठीक है, डायरेक्टली आपके पास कोड पे नहीं आना है, पहले आप कोई भी प्रॉब्लम को एल्गोरिदम डिजाइन करो, ठीक है, step by step solution search करो, then आपके पास कोड पे आओ, ठीक है। तो we hope videos कैसा लगा एक बार थोड़ा सा ज़रूर कमेंट करके बताओ, ठीक है। Thank you.